अंडरपासेस में पानी भर जाता है, अलग अलग जगह पानी भर जाता है। अपनापन समझ के जब आप काम करते हैं तो थकान भी नहीं होती। उस आरक्षण को हम और बेहतर कर सकें, इसके ऊपर काम हो रहा है।
हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ हैं, झोटवाड़ा के विधानसभा के यहाँ के विधायक भी हैं। लगातार विकास की धारा बह रही है, इस समय भी कुछ कार्यक्रम लगातार कार्यक्रम चल रहे हैं। सर बताइए क्या क्या जो कार्यक्रम हुए हैं विकास के, किस किस तरह के कितने यहाँ विकास के कार्यक्रम हुए हैं?
झोटवाड़ा के अंदर जब से हमारी राज्य सरकार बनी है तब से तकरीबन आठ नौ महीने के अंदर ही नौ सौ करोड़ के काम हो रहे हैं, जिसमें बत्तीस उच्च जलाशय बनके तैयार हो रहे हैं। पानी, पीने का पानी की जो पाइपलाइन है वो घरों तक बिछ रही है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने ई आर सी पी को पास करा, तो वही पानी आज तो बिसलपुर बांध में पानी है, बट वही पानी लोगों के घरों में इस पाइपलाइन से करीब एक हजार किलोमीटर की पाइपलाइन से उच्च जलाशय के माध्यम से होता हुआ आएगा। साथ में झोटवाड़ा क्षेत्र में जो सीवरेज की लाइन है या तो बहुत पुरानी हो गई है या डली हुई नहीं है, तो दो जो हमारे एस टी पी प्लांट हैं वहाँ बड़ी सीवरेज लाइंस काम शुरू हो गया है। और अब पहले ही फेज के अंदर हमारा पी आर एन वाला जो क्षेत्र है उसमें छोटी जो सीवरेज लाइन है जो कॉलोनीज के अंदर घरों तक जाएगी उसके ऊपर काम शुरू हो जाएगा। साथ साथ जो पानी भराव, जल भराव का जो रहता है बारिशों के अंदर, अंडरपासेस में पानी भर जाता है, अलग अलग जगह पानी भर जाता है, ड्रेनेज ही नहीं है यहाँ पर, अभी तक ड्रेनेज ही नहीं बनी। उन ड्रेनेज का हमने कॉन्ट्रैक्ट अभी जे डी ए के माध्यम से दिलवाया है, तो ड्रेनेज पूरा बनेगा, बड़ा नाला बनेगा, छोटी नालियां बनेगी, ढलान को ध्यान में रखते हुए सब बनेगी, सीवरेज लाइन भी बन रही है, ड्रेनेज भी बन रही है, बड़ी सेक्टर रोड बन रही है ताकि ट्रैफिक कम हो। दो सौ बेड का सैटेलाइट हॉस्पिटल हमने इसी बजट में पास करा दिया है। दो एलिवेटेड रोड्स का डी पी आर, एलिवेटेड roads का डी पी आर प्रोजेक्ट पास करा दिया है। ये सारे विकास के कार्य पहले ही वर्ष के अंदर हमने अप्रूव करा दिए, तो इस पे काम शुरू होगा। इसको जल्द आप धरातल पे देखेंगे। और निश्चित तौर पे पूरे झोटवाड़ा के अंदर मेरा संकल्प है कि इतनी बड़ी आबादी क्षेत्र यहाँ पे रहता है, आसान हो उनका जीवन, जे जो कॉलोनीज नियमित नहीं है उनको नियमन कराया जाए। लगातार हमारा जे डी ए से, तो नगर निगम और जे डी ए दोनों को मिलाकर लगातार मेरा उनसे चर्चा रहती है। और छोटे काम हो बड़े काम हो, लोगों की समस्या अभी की हो लंबी हो, हर तरह से उसका समाधान कर रहे हैं।
सर ये झोटवाड़ा विधानसभा क्षेत्र काफी बड़ा भी है, जनसंख्या की काफी है, इसको लेकर आपको क्या लगता है किस किस तरह की समस्याएं भी आपको फेस करनी पड़ रही है?
देखिए, जो इतनी बड़ी आबादी होती है उनको काम करने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत होती है, रहन सहन के अंदर पीने का पानी, इस तरह की व्यवस्था होती है, मार्केट हो, मार्केट का डेवलपमेंट हो, लोग आसानी से मार्केट में आ सकें, बहुत सारी चीजें हैं। स्वास्थ्य की बात होती है, शिक्षा की बात होती है, इन सभी को ध्यान में रखते हुए एक इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट यहाँ पर करवा रहे हैं।
सर अब एक कैबिनेट मंत्री आप हैं, एक विधायक भी हैं। कैबिनेट मंत्री होने के नाते पूरे राज्य की जिम्मेदारी आपके नाते हैं और एक विधायक होने के नाते क्षेत्र की जिम्मेदारी, तो उन दोनों का तालमेल किस तरह से कर पाते हैं आप?
इसमें मुझे कोई बड़ी चुनौती नहीं नजर आती। जिस तरह से पहली बात है, अपनापन समझ के जब आप काम करते हैं तो थकान भी नहीं होती और आपको आपको एक संतुष्टि भी मिलती है जब काम होता है। आपके सभी के माध्यम से ताकत मिली हुई है, संविधान की ताकत मिली हुई है, तो सरकार काम करेगी। सरकार के सामने कोई समस्या नहीं होती। हाँ, व्यवस्था ऐसी हो ताकि जो सीमित साधन है उन सीमित साधनों का सही इस्तेमाल हो, कोई चोरी ना हो, पैसा सही जगह लगे, ऐसे अनेकों चीजें होती है। तो मुझे इसमें कोई अड़चन नजर नहीं आती, बड़ी आसानी से काम हो रहा है। मेरे पांच विभाग हैं, सारे विभाग फुल सिलेंडर पे काम कर रहे हैं, भाग भाग के काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ना अधिकारियों से कोई परेशानी, सारे अधिकारी बिल्कुल शानदार तालमेल से काम कर रहे हैं। अभी इन्वेस्टमेंट समिट के ऊपर भी काम हो रहा है, बहुत बड़े लेवल पे काम हो रहा है। और उसके साथ साथ खे, खेलो राजस्थान भी हम उसकी भी तैयारी साथ साथ हो रही है जो मेरे दूसरे विभाग की है। उसी के साथ साथ I T के विभाग को और बेहतर करा जा रहा है। तो सारे विभाग हमारे शानदार काम कर रहे हैं। स्किल के ऊपर भी ध्यान दिया जा रहा है। बड़ी तादाद में हमारे राजस्थान में युवा हैं, उनको किस तरह से वाकई में स्किल दे सकें ताकि वो या तो सेल्फ एम्प्लॉयड हो जाएं या कहीं एम्प्लॉयमेंट देख सकें, इन सब पे काम चल रहा है।
सर, आखिरी सवाल, मंत्री होने के नाते आपने जो पांच विभाग बताए, उन पांच विभाग की एक एक विभाग की कोई प्रमुख चीजें आप बता सकते हैं जो इन नौ महीनों में आपने की?
मैं आपको अभी तक इतनी सारी चीजें क्या बार बार सेम चीज दोहराने वाली बात हो जाती है। इन्वेस्टमेंट समिट इतनी बड़ी तादाद में हम इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं, जहां एक फैक्ट्री आती है वहां उसके साथ साथ दस से पंद्रह छोटी छोटी फैक्ट्रियां खुल जाती है, उसी के साथ होटल खुल जाते हैं। तो ऐसे आप सोचिए कि हम हजारों फैक्ट्रियों की बात कर रहे हैं, बिजनेसेस की बात कर रहे हैं, उसके लिए देश विदेश के जो आज बात करके वहां का पूंजी निवेश यहाँ ला रहे हैं, राजस्थान के भी नॉन रेजिडेंट राजस्थानी जो अच्छे व्यवसायी हैं उनको भी लेकर आ रहे हैं। उसी के साथ खेलों के अंदर खेलो राजस्थान की तैयारी चल रही है, अच्छी अकेडमीज हम तैयार कर सकें उसके लिए भी जो प्राइवेट और राज्य और केंद्र सरकार की जो कॉलेजेस हैं उसके अंदर जो सुविधा है उसको ध्यान में रखते हुए वहाँ अकेडमीज हम खोल रहे हैं। हम छोटे बच्चों का बड़े लेवल पे एक सिलेक्शन करने वाले हैं ताकि कैच देम यंग, उनको कम युवा अवस्था के अंदर हम उनको आ, उनको आइडेंटिफाई करके उनकी तैयारी करा सकें। जो I T department है जिससे सभी लाभार्थियों तक इंफॉर्मेशन भी पहुंचती है और एक तरह से फीडबैक मैकेनिज्म होता है, उसको और बेहतर बना रहे हैं। सारे सरकार का काम I T department के माध्यम से होता है तो वो बेहतर हो रहा है। स्किलिंग के ऊपर मैंने जैसे कहा कि नई योजनाएं सोची जा रही हैं ताकि वाकई में स्किलिंग हो सके, अप्रेंटिसशिप वगैरह इसको। उसी के साथ सैनिक सैनिकों का जो आरक्षण है राजस्थान सरकार के अंदर, उस आरक्षण को हम और बेहतर कर सकें, इसके ऊपर काम हो रहा है। अभी जैसे शिक्षा के अंदर टीचर्स बनने में एक दुविधा आई हुई है, उस दुविधा को दूर कर रहे हैं। उसी के साथ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर जो फिजिकल टेस्ट होता है वो बहुत पेचीदा और मुश्किल बनाया हुआ है, जबकि पुलिस का फिजिकल टेस्ट पूर्व सैनिकों के लिए हल्का है, तो वो भी हम वहां काम कर रहे हैं। हर तरफ से हर विभाग हमारा दौड़ दौड़ के काम कर रहा है। निश्चिंत रहिए, राजस्थान सरकार राजस्थान के निवासियों के लिए हित में पूरी तरह से काम कर रही है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ में कैबिनेट मंत्री Rajyavardhan Singh Rathore, जो न सिर्फ यहाँ के झोटवाड़ा के विधायक हैं और एक मंत्री भी हैं, तो उन्होंने अपने झोटवाड़ा में क्या विकास के काम हो रहे हैं उसको लेकर बात बताई और उनके जो पांच विभाग हैं उनको लेकर सरकार क्या कर रही है वो भी उन्होंने बताया। तो मैं अपने सहयोगी सुनील शर्मा के साथ शैलेंद्र शर्मा, झोटवाड़ा, जयपुर।